गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स वेलकम अगें ओनलाइन क्लासेज देरे स्टुडेंट्स हमारा 12th क्लास और 11th क्लास का एक टॉपिक चल रहा था एडवर्टाइजमेंट उस एडवर्टाइजमेंट में पिछला जो मारा वीडियो था उस वीडियो में मैंने आपको एडवर्टाइजमेंट क्या होता है कितने टाइप्स के होते हैं उसमें भी हमने क्लासिफाइड एडवर्टाइजमेंट के बारे में जाना क्लासिफाइड एडवर्टाइजमेंट के मैंने आपको टाइप्स बताए ठीक है उन टाइप्स में कौन कौन से टाइप्स है उसम का जो मारा वीडियो है वो situation vacant advertisement से related है कि situation vacant advertisement को हम कैसे लिखते हैं क्या उसका format है ठीक है और कौन-कौन सी बाते हैं जो हमें ध्यान रखनी है situation vacant advertisement को frame करते समय तो यह situation vacant क्या होता है इसके बारे में हम जानते हैं तो श्टार्ट करてें situation vacant situation vacant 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 का मीम्स होता है खाली की कोई जगे क्या हो खाली हो वो कहलाता है अब क्या होता है situation vacant की कोई कमपनी का कोई मालिक है honor है, ठीक है, कोई organization का कोई director है, school का कोई principal है, ठीक है, उसे अपनी institute में, ठीक है, अपनी company में, अपनी school में, अपनी संगटन में, क्या देनी है उसे, किसी व्यक्ति को यदि नौकरी देनी है, तो उसके लिए निकाला गया जो add होगा, उसका, वो add situation vacant column में आता है, clear, अब कैसे आएगा, कैसे वनाएंगे, उसके वारे में जानेंगे, तो सबसे पहले situation vacant की, मैं आपको definition की बात बता हूँ, तो situation vacant की होता है, कि this advertisement, this advertisement is written, clear, कि this advertisement is written, why an employer, why an employer who is looking for a person, who is looking for a person, clear, क्या होगा, if the advertisement is written, why an employer who is looking for a person for service, for service, in his organization, in his organization या institute, clear, यह कहला आता है, situation vacant, ठीப, क्या है, कि this advertisement, this situation, जो vacant है, is written, लिखा जाता है, why an employer, इसके दवारा, कि ईक जो employer होता है, एक जो मालिख होता है, कोई भी institute का, कोई organization का, उसके दवारा लिखा जाता है, कब लिखा जाता है, जब तलस करता है, किसकी तलास करता है एक परसन की तलास करता है एक suitable candidate की तलास करता है और service क्या देने के लिए उसको service देने के लिए उसको job देने के लिए तो वो कहलाता हमारा situation back end clear अब dear students some points हैं कुछ points हैं to be kept in your mind वो आपको आपके mind में बिलकुल क्या रखने हैं ध्यान रखने हैं ठीक है कि कौन-कौन सी वाते हैं कौन-कौन सी चीजे हैं जिनको हमारे mind में हमें frame करना है कब जब हम situation back end से क्या बनाए advertisement बनाए तो start करते हैं कौन-कौन सी ऐसे points है situation back end से advertisement बनाते हैं समय तो देखो सबसे पहले जो वात आती है dear students कि हम पहला जो point है situation back end का कि हम उसकी starting कैसे करेंगे clear कि how to start situation back end कि situation back end को कैसे start करें ठीक है उसकी starting कैसी हो तो सबसे पहले जब हम उसकी starting करेंगे तो पहला point हमारा यह होगा कि उसकी starting कैसे करें तो starting में dear students हमको लिखना है wanted or required का लिखनाम को wanted wanted or required ठीक है क्यों उसकी starting करेंगे wanted या required clear तो पहला point यह है कि जब हम situation back end advertisement बनाने जा रहे हैं तो उसमें पहली जो बात हमें ध्यान रखनी है वो है कि उसकी starting कैसे हो ठीक है तो starting जब हम करेंगे तो सबसे पहले हम लिखेंगे wanted or required ठीक है कि यह well qualified या experience जो भी है clear second जो point आएगा हमारा वो point आएगा name of name of vacancy name of the vacancy vacancy कह सकते हैं फिर हम post ठीक है कि किसी मालिक को किसी employer को अपनी company में अपनी institute में कौनसी post पर क्या देनी है appointment देनी है ठीक है कौनसी post के लिए वो नौकरी देने जा रहा है तो उस post के बारे में हम लिखेंगे तो second जो हमारा point है वो होगा name of the vacancy या फिर name of the post के लिए जैसे हमने starting करी कि वह wanted हमें चाहिए ठीक है क्या चाहिए a lecturer in English तो हमने क्या लिख दी name of the vacancy post का नाम लिखा कि lecturer चाहिए इना English किसका चाहिए English का लेक्षर चाहिए ठीक है तो वो आपको लिखना है यह फिर हम number बता सकते हैं वह कितने चाहिए अगर number दिये हो तो थर्ड जो बात है थर्ड वाली तीसरा जो point है वो है name of the organization name of the organization name of the organization कि उसका जो institute है उसकी जो company है institute है school है जो भी x by z उसका भी हमके लिख सकते हैं नाम लिख सकते हैं clear wanted a well qualified lecturer in English for रग्या चैडबी कोई भी जो school है उसका हम नाम लिख सकते हैं clear तो starting हो जाएगा starting केस करेंगे wanted a required से फिर name of the vacancy या post का नाम फिर number of बहुत स्वारी name of organization clear उसके वाद फिर जो अगली चीज़ आती है वो हमारी आएगी qualification की क्या आएगी qualification ठीक है related to post ठीक है कि जो हमारी post होगी vacancy होगी उससे related जो qualification है वो qualification में लिखनी चाहिए जैसे एक lecturer चाहिए तो lecture के लिए MA MSCBA हो clear तो वो हमको बतानी qualification उसके बाद फिर हमारा fifth जो आएगा वो आएगा हमारा experience क्या आएगा experience के बारे में भी हमको situation vacant में क्या करना है mention करना है कि हमें इतना experience चाहिए या फिर हमारे पास experience नहीं है जो भी है clear फिर अगला जो आता हमारा वो आता salary ठीक है salary according to जो भी हमारी qualification है योगता है उसके आदार पर experience के आदार पर यह फिर हम कह सकते है नेगोसियेवल ठीक और लास्ट में फिर हमें apply करवाना है ठीक है यह process बतानी है क्या बतानी हमको process बतानी है कि जो हम situation किस प्रकार से हम क्या करेंगे बढ़ती करेंगे कि वही हम demo class लेंगे आपकी यदि school से related है या कोई interview आपका लिया जाएगा clear उसके बारे में हमको बताना है और last में फिर हम contact लिख देंगे कि वो हमसे क्या करें contact करें तो dear students situation vacant को बनाने के लिए ये कुछ points है जो आपको आपके minds में क्या रखने है जहां रखने है ठीक है while making situation vacant there are some points to be kept in your mind ठीक है तो देखो first है starting किसकी start कैसे करें किसकी situation back end की दूसरा है name of the vacancy या post के बारे में हम लिखेंगे तीसरा है हमारा और registration का हमको name लिखना है संगटन का नाम लिखना है for the qualification के बारे में बताएंगे हम किसका बताएंगे qualification फिर experience के बारे में और salary फिर apply करना है ये सारी बातें जो हमें ध्यान रखनी है situation back end में अब मैं आपको इसका एक format बताता हूँ कि किस प्रकार से हम situation back end को क्या करेंगे लिखेंगे एक fix format कि कोई सा भी end of retirement आये situation back end में दियर students कोई भी आये में मेरे इस format को ध्यान रखो ठीक है आपका 101% exam में वो question सई होगा उसके आपको पूरे नमर बलेंगे इस बात की मैं guarantee लेता हूँ तो देखो situation back end को बनाते समय दियर students आपको सबसे पहले capital letter में लिखना है capital लिख दिया हमने situation back end किरिया यह हमने capital लिख दिया situation back end ठीक यह situation हमारा क्या है back end आपको heading डालनी है उसके बाद आपको इस प्रकार से lining करनी है ठीक लाइन आपको cd खिचनी है हो सकता है मेरी कुछ steady-mady हो जाए ठीक है situation back end में आपको लिख नहीं है मैंने बता है अपको starting how to start कि हम कैसे start करें इसको ठीक है तो कैसे करेंगे कि wanted में आपको लिखना है तो wanted लिखना है यह required लिखना है या तो wanted लिखना है या required लिखना है हमने लिखा wanted a well qualified wanted a well qualified and experienced clear wanted a well qualified and experienced clear dear students इस प्रकार साब को लिखना है format में कि wanted a well qualified and experienced उसके बाद मैंने second point बताया आपको यह first point था कि उसकी starting कैसे करें तो मैंने बताया starting कैसे करेंगे wanted से तो यह starting होगी हमारी कोई साब भी situation बेकेंट हा आपको इसी प्रकार से starting का नहीं है कि wanted a well qualified and experienced clear अब उसके बाद आपको यहां पर क्या लिखना है name of the post post का नाम लिखना है clear क्या लिखना है आपको name of the post लिखना है name of the post ठीक है जैसे कि wanted a well qualified well qualified and experienced lecturer in English यह से आपने लिख दिया name of the post में क्या लिख दिया मैं आप लिख के बता देता हूं lecturer है न English clear हम चाहे तो school लिख सकते हैं for government senior secondary school for प्रग्य academy जो भी है उसके लिए for प्रग्य academy clear dear students अब यहां पर क्या आएगा name of the organization जो मैंने आपको बताया clear अब हम qualification से related लिखेंगे कि candidate अब यह जो पोस्ट है उससे related उसकी क्या होनी चाहिए qualification वैसे हम बता ही चोके हैं वह bell qualified ऊपर ही बता चोके हैं कि यह होनी चाहिए ठीक है फिर आप लिख देंगे कि candidate the candidate the candidate must be यह सुड़ भी जो भी है must be अब यहां पर क्या हैगी qualification आएगी जो post से related qualification है वो qualification है आपको कर लिखना है नाम लिखना है dear students कर लिखना है clear उसके बाद फिर आप लिख देंगा minimum minimum five years experience experience के बारे में जो भी हमको बताना है फिर आप लिख सकते है fluency in English फिर यह speaking in English fluency in English Hindi जो भी है फिर good knowledge good knowledge of the subject clear यह सारी उसके बाद हम लिखेंगे last man जो पॉइंट बता है आपको कौन सा salary salary आप लिख सकते हैं नहीं जो seeable ठीक है अब process प्लीज वाक इन इंटर्व्यू आप मों इंटर्व्यू के लिए लिख सकते हैं प्लीज वाक इन इंटर्व्यू या फिर कोई demo classes जो भी एक्स भाई जै और last में फिर हम लिख देंगे contact लिखेंगे हम contact contact में principal प्रग्य अकेडमी जो भी है ठीक अपने mobile number तो ये एक format है इस format के according हमको situation vacant advertisement frame करना है और आई होप की आपके समझ में आया होगा कल इसका हमें question करेंगे कि किस प्रकार से में बराएंगे तो हंडेड बन परसेंट आपके वो समझ में आएगा एक बाद फिर इस format को मैं आपको revise करता हूँ कि situation vacant में आपको लिखना है wanted a well qualified and experienced wanted a well qualified and experienced ठीक है lecturer है English lecturer हो तो lecturer post कर नाम लिखना है receptionist हो तो receptionist लिख देंगे हम ठीक है computer operator चाहिए तो computer operator जो भी vacancy है वो vacancy का आपको जिक्र करना है ठीक हां के लिए जो school है कोई company है accountant चाहिए हमके कोई company में जो भी है ठीक candidate should we must be जो से related जो qualification चाहिए वो qualification के बारे में बताना है experience के बारे में हमको बताना है ठीक है fluency in English अगर teaching से related है या computer से related है तो हम कहतेंगे good knowledge of computer and typing good speed of Hindi English typing ये सारी चीज़े हैं ठीक salary negotiable जो भी हमारी बादचीत होगी उसके according हम set कर लेंगे ठीक और जो आपको process है कि आप interview के लिए फ़लातारी को आए वो आए और contact ये है तो I hope कि आपके situation vacant समझ में आया होगा dear students झाइ झाइ